जम्मू कश्मीर में अनुच्छे 370 हटने के बाद पहली बार और पिछली बार हुए विधान सभा चुनाओ के 10 साल बाद अब जाकर विधान सभा चुनाओ आयोजित किये जाने हैं अखरी बार यहां चुनाओ 2014 में हुए थे और तब से लेकर अब तक यहां बहुत कुछ बदल चुका है 2015 में बनी पीडीपी बीजेपी की सरकार 2018 में तूट गई उसके बाद राजपाल तो उसके बाद राश्रपती साशन लागू हुआ इस दोरान नामुम्किन सा लगने वाला अनुच्छे 370 हटाया गया लाल चौक में तिरंगा फहरने लगा पत्थर बाजी थम गई जम्मू कश्मीर से लद्दाख को अलग कर दिया गया फिर केंदर साशित प्रदेश बना दिया गया इसके बाद बाहरी लोगों को भी जम् जम्मू कश्मीर में लद्दाख की चार सीटे मिलाकर 87 विधानसभा सीटे थी लद्दाख के अलग होने के बाद सिर्फ 83 सीटे बची और परसीमन के बाद साथ नई सीटे जोड़ी गई जिनमें 6 जम्मू और एक कश्मीर में बढ़ाए गई अब जम्मू कश्मीर में टोट सीटों का बहुमत हासिल करना होगा जम्मू कश्मीर में हुए इसी परिसीमन को बीजेपी की एक बड़ी स्टेटजी माना जा रहा है पिछले शुनाव में बीजेपी को जम्मू में 37 में से 25 सीटे मिली थी जब कि कश्मीर और लद्दाक में बीजेपी का खाता ही नहीं खुल हलाकि इस बार कॉंग्रेस, पीडिपी और जेके एंसी मिलकर चुनाव लड़ सकते हैं जो पिछली बार अलग थलग थे फिर भी बीजेपी ने ऐसी स्टेटजी बनाई है जो या तो पार्टी को इस छेत में बड़ी जीत दिला सकती है या फिर बुरी तरह हरा भी सकती है ब उमीद्वार, समास से भी, विसल बिलोवर, एथिलीट्स और कला संस्कृती से जुड़े हुए हों ऐसा करके विजेपी जम्मु कश्मीर के यूथ वोटर्स को अपनी तरफ आकरशित करेगी इससे उन लोगों को भी राजनीती में आने का मौका मिलेगा जिनका दूर दूर से पॉलिटिक्स से कोई कनेक्शन नहीं था इससे राज में एक अच्छा संदेश भी जाएगा ऐसे लोगों को अपनी पार्टी में शामिल करने और उनमें से अपना उमिद्वार सुनने के लिए विधान सभा के हिसाब से प्रभारी न्युक्त किये गए हैं जिने प्रत्य जैसे महभूम मुफ्ती की पीडीपी और उमर अब्दुल्ला की जेके अंसी पर दिल्चस्पी नहीं दिखा रही है ऐसे में इस बात की संभावनाएं ज्यादा हैं कि जम्मु कश्मीर की राजनीती में नए लोग आएं और घाटी की पुरानी अलगावादी सियासत को बद सकते हैं हाला कि इस पार्टी का एजन्डा वापस से 370 लागू करने का है जो पीडीपी और जेके अंसी का भी है खैर बात चुनाओ के करें तो इस बार जम्मु कश्मीर में साथ सीटें सी और नौ सीटें स्टी के लिए रिजर्व हैं साथी दो सीटें कश्मीरी पंडितों के लिए हैं जिन में से 1 महिला सीट है अला कि इन दो सीटों में सदस्यों को चुनने का अधिकार राजपाल को है वैसे जम्मू कश्मीर में टोटल 114 सीटें हैं जिन में साथ 24 के लिए रिजर्व हैं फिलाल वहां चुनाओ नहीं हो सकते इसलिए अभी 90 सीटों पर ही चुन जम्मू कश्मीर विधान सभा चुनाओ कराना सरकार और एलेक्षिन कमीशन सही सेना तीनों के लिए बेहत चुनोती पूर्ण होगा क्योंकि यहां बीते कुछ महीनों से आतंकी हमले और घुस्पैट बढ़ी है ऐसी पूरी आशंका बनी हुई है कि आतंकी वोटिंग को 42.62 लाक महिला हैं जबकि 3.70 लाक नए वोटर्स हैं इनके लिए 11,838 पूलिंग स्टेशन और 735 बूत बनाए गए हैं साथ ही कश्मीरी प्रवासियों के लिए दिल्ली जम्मू और उधंपुर में भी स्पेशल पूलिंग बूत बनाए गए हैं यह जानकारी आपको कैसी ल